अधरनिय अध्यक्षम होदया, मैं आपका और सदन के सभी अधरनिय सदस्यों का आभार भी वेक्तर करता हूँ और हम सब आज गवरों भी मैसुस कर रहे हैं कि अगस्त करांती का उन्निस मरन करने का इस सदन के पवित्र स्थान पर हम लोगों को सभागे मिला है हम मैं से बहुत लोग हैं जीने शायद अगस्त करांती नव अगस्त उन घट्नाओं का समर्ड होगा लेकिन उसके बाद भी हम लोगों के लिए भी उनस्मरण प्रेरणा का कारण बनता है और समाज जीवन में ऐसी महत्वपूर घट्नाओं का बार बार स्मरण जीवन की भी अच्छी घट्नाओं का बार बार स्मरण जीवन को एक नई ताकत देता है राष्ट जीवन को भी नई ताकत देता है है उसी प्रकार से हमारी जो नई पीडी है उन तक भी एक बात पहुंचाना हम-भी रहता है पीड़ी दर पीड़ी इतिहास के एक स्वरनीम पुरुष्टों को उस समय के माहोल को उस समय के हमारे मापुरुषों के बलिदान को कर्तग्य को सामर्तग को आने वाली पीडियों तक पहुँचाने कभी हर पीडिय का दाईत तो रहता है जब अगस्त कांती के पचीस साल हुए पचास साल हुए देश के सभी लोगों ने उन घटनाओं का समर्ण किया था आज 75 साल हो रहे हैं और मैं इसे बड़ा महत्वपुर्ण मानता हूं और इसलिए मैं दक्ष महधाय जी का अभारी हूं कि आज हमें यह अवसर मिला है देश के सुतंत्रता अंदोलन में नव अगस्त कि एक ऐसी अवस्था में हैं इतना व्यापक इतना तीव्रव अंदोलन अंग्रेजों उन्हें भी कलपणा नहीं की थी मात्मा गांदी की वरिष्टर लेता सब जेल चले गए और वही पल था कि अनेक नए नेत्रुतों के निजन्म लिया लालबादु सात्री रामनो लोया जैप्रठाद नारायन कई अनेक वीद युवार उस समय उस जो खाली जगा थी उसको भरा और आंदोलन को आगे बढ़ाया इतिहास किये घटनाएं हम लोगों के लिए एक नई प्रेणा नया सामर्थ नया संकल्प नया कर्तुर्त जगाने के लिए किस प्रकार से आउसर बने यह हम लोगों का नियंतर प्यास रहना चाहिए कि 1947 में देश अजाध हुआ एक प्रकार्चे 1857 से लेकर के 1947 तक आज हादी के अंदोलन के अलग-अलग पड़ाव आए अलग-अलग पराक्रम हुए अलग-अलग बलिजान हुए कि उतार चड़ाव भी आए अलग-अलग मोड पर से अंदोलन गुजरा लेकिन 47 की आजहादी के पहले 42 की घटना एक प्रकार से अंतिम व्यापक अंदोलन था अंतिम व्यापक जन संगर्स था और उस जन संगर्स ने आजहादी के लिए देश वांसियों को सिर्फ समय का ही इंतजार था वो स्थितिक पादा कर दी थी और जब हम आजहादी के सांदोलन के और देखते हैं तो 1942 एक ऐसी पिठी का तयार हुई थी 1857 का स्वात्नत संगर्स एक साथ देश के हर कौने में आजहादी का व्यूगल बेजा था और उसके बाद महत्मा गांदी का विजेश से लोटना लोकवाने तिलिक के का पूर्ण स्वराज और स्वराज मेरा जन्म से दिकार है उस भाव को प्रगड करना 1930 में महत्मा गांदी की दांडी मार्च नेता जी सुभास बोर्द ग्वारा आजाध हिंद फोर्च की स्थापना अनेक वीद भगत्सी सुख्देव राजगुरू चंदर्शकर राजार चाफेकर बंदू अंगिनत अपने अपने समय पर बलिदान देते रहे यह सारा ने एक पिठीका तयार की और इस पिठीका का परणाम था कि 42 ने देश को एक उस छोर पर लाकर रख दिया कि अब नहीं तो कभी नहीं आज नहीं होगा तो फिर कभी नहीं होगा इमिजाज देशवाश्यों के बन गया था और इसके कारण उस अंदोलन में इस देश का छोटा मोटा हर व्यक्ती जूड़ गया था तख याजाद्व का लेकिन 42 की घटना देश का कोई कौना ऐसा नहीं था देश का कोई वर्ग ऐसा नहीं था देश की कोई सामाजिक अवस्था ऐसी नहीं थी कि जिसने इसे अपना नमाना हो और गांधी के सब्दों को लेकर के वो चल पड़े थे यही तो अंदोलन था जब अंतिम स्वर में बात आई भारज छोड़ो और सबसे बड़ी बात है महात्मा गांधी के पुरे अंदोलन में जो भाव कभी प्रगट नहीं हो सकता था पुरे गांधी के चिंतन मनन और विचार और आचार को देखें उससे हटकर के घटना घटी कि इस महापुरुष ने कहा करेंगे या मरेंगे गांधी के मूँ से करेंगे या मरेंगे शब्द देश के लिए अजूबा था और इसलिए गांधी को भी उस समय कहना पुड़ा था और उन्होंने शब्द कहा था आज से आप में हर एक को स्वयम को एक स्वतंत्र महिला या पूरुष समझना चाहिए और इस प्रकार काम करना चाहिए मानों आप स्वतंत्र है मैं पूर्ण स्वतंत्रता से कम किसी भी चीज़ पर संतुष्ट होने वाला नहीं हो हम करेंगे या मरेंगे ये बापू के शब्द और बापू ने स्पर्द भी किया था कि मैंने मेरे आहिंसा के मार को छोड़ा नहीं है लेकिन आज स्थित्य ची और वो समय जन सामाने का दबाव ऐसा था कि बापू के लिए भी उसका नेत्रू तो समानते हुए उन जन भावनाओं का निकूल इन सब्ज़ प्रयोगों को करना हुआ था मैं समगता हूँ कि उस समय समाज के जब सभी वर्ग जुड़ गए गाव हो किसान हो मद्दूर हो टीचर हो स्टूड़न्ट हो हर कोई इस अंदोलन के साथ जुड़ गए और करेंगे या मरेंगे और बापों तो यहां तक कहते थे कि अंग्रेजों की हिंसा के कारण कोई भी शहीद होता है तो उसके शरीप पर पट्टी लिखनी चाहिए करेंगे या मरेंगे और वो इस आजहादी का अंदोलन का शहीद है इस प्रकार की उचाई तक इस अंदोलन को बापों ने ले जाने का प्रयास किया था और उसी का प्रणाम था कि भारत गुरामी की जंजिरों से मुक्त हुआ देश उस मुक्ति के लिए छट पटा रहा था नेता हो या नागरीक किसी कि भावना की तिवरता में तसू भर भी अंतर नहीं था और मैं समझता हूँ देश जब उठ खड़ा होता है साहमुत्ता की जब शक्ति पाइदा होती है लक्ष निरधारित होता है और उन्हें धारित लक्ष पर चलने के लिए लोग कृत्त संगर पर हो करके चल पड़ते हैं तो 42 से 47 पांच साल के भीतर भीतर बेड़िया चूर चूर हो जाती है और मा भारती आजाद हो जाती है और इसलिए और उस समय राम रुक्ष बैनिपूरी उन्होंने एक किताब लिखी है जंजीरें और दिवारें और उस पतिस्तिति का वर्णन करते हुए नों लिखा है एक अध्गूत मातावरण पूरे देश में बन गया उस पल को उन्होंने शब्द अंकित किया था हर व्यक्ति नेता बन गया और देश के प्रतेक चोहरा करो या मरो अंदोलन का दब्तर बन गया कि देश ने स्वयम को करांती के हवनकुन में जौच दिया करांती की ज्वाला देश भर में धूँ धूँ करके जल रही थी कि मम्माई ने रास्ता दिखा दिया आवा गमन के सारे सादन ठप हो चुके थे ककचरियां विरान हो चली थी भारत के लोगों की वीरता और बिटी सरकार की नुस्रमस्ता की खब्रेब सब्दूर पहुंच रही थी जनता ने करो या मरो के घांदिवादी मंत्र को अच्छी तरह दिल में बैठा लिया था उस समय का वर्ण उस किताब में जब पढ़ते तब पता सकता है कि किस प कि ये घटना ने ये बास ही है कि ब्रिटीश उपनेवेश्णवाद जो था इसका आनम हिंदुस्तान में हुआ और इस घटना के बाद उसका अंत भी हिंदुस्तान से हुआ था भारत आजाद होना सिर्फ भारत का आजाद ही नहीं थी 1942 के बाद विश्व के जिन जिन भूभाग में आपरिका के हेश्या में इस उपनेवेश्णवाद के खिलाब एक ज्वाला भड़की उसकी प्रेना केंद्रा भारत बन गया था अईसलिए भारत सरफ भारत के आजादी नहीं एक आजादी की ललक विश्व के कई भागों में भारत के जन सामाने का संकल्प और करतुत्व कारण बन गया था और कोई भी भारतिय इस बात के लिए घर्व कर सकता है और उसको हमने देखा कि एक बार भारत आजाद हुआ तो उसके बाद एक के बाद एक उपनिश्यवाद के सारे लोगों के जंडे धैते गए और बाद प्राप्त हो गई और ये काम भारत की इच्छा शक्ति का प्रबल इच्छा शक्ति का एक उत्तमों परणाम था हमारे लिए समग यही है कि जब हम एक बन करके संकल्पले करके पूरे सामर्त के साथ निर्धारिक लक्ष को प्राप्त करने के लिए जूड़ जाते हैं तो यह देश की ताकत है कि हम देश को संकटों से भार निकाल देते हैं देश के को गुलामी की जंजिरों से बाहर निकाल सकते हैं देश को नए लख्ष की प्राप्ति के लिए तैयार कर सकते हैं यह इतिहास ने बचाया है और इसलिए उस समय इस पूरे अंदोलन को और पुझ्य बापू के व्यक्तित्व को लगते हुए राश्ट्र कभी सोहनलाल दिवेदी की जो कविता है बापू का सामर्थ क्या है उसको प्रगट कर दी उसका मिता में उन्हों कहा था चल पड़े जिधर दो डग मगमें चल पड़े कोटी पग उसी और गड़ गई जिधर भी एक द्रश्टी गड़ गए कोटी दड़ उसी और जिस तरफ गांदी के दो कदम चड़े देते थे उस तरफ अपने आप करोलो लोग चल पड़ते थे जिधर गांदी जी के द्रश्टी टिक जाती थी उधर करोडो करोड आँखे देखने लग जाती थी और इसलिए इस महान व्यक्तित वज़ें लेकिन आज जब हम 2017 में हैं हम इस बात से इंकार नहीं कर सकते कि आज हमारे पास गांदी नहीं है आज हमारे पास उस समय जो उंचाई वाला नेत्रुत्व था वो आज हमारे पास नहीं लेकिन सबासो करोड देश वाच्चों के विश्वास के साथ बैठे हुई हम सब लोग मिल करके उन सपनों को पूरा करने का प्रयास करें तो मैं मानता हूं कि गांदी के सपनों को उस अस्वातंतर सेनानियों को सपनों को पूरा करना मुश्किल काम नहीं और आज आज का ही अवसर इसी बात के लिए हमें उस समय भी जो बैश्विक हालत थे 1942 में भारत की आज़ादी के लिए बड़े अनुकुल माहोलता है जो भी उस इत्यास से परिचित हैं को मालूम है मैं समझता हूँ आज फिर से एक बार 2017 में जबकि क्वीट इन्या मुमेंट के हम 75 साल मना रहें उस समय विश्व में वो अनुकुलता है जो भारत के लिए बहुत सानुकुल है और उस अनुकुल व्यवस्ता का फायदा हम जितना जल्दी उठा दें जैसे उस समय विश्व के क कई देशों के लिए उपयोगी हो सकते हैं प्रेणा का कारण बन सकते हैं ऐसे मोड़ पर आज हम खड़े हैं 1942 टूथ 2017 इस दोनों में वैश्विक परिवेश में भारत का महत्मा भारत के लिए अवसर समान उससे खड़े हैं और उस समय हम इस बात को कैसे लिए हम उसको समर्थ से प्रेणा ले करते हैं हमारे लिए दल से बड़ा देश होता है राजनीती से उपर राष्टनीती होती है मेरे अपने से उपर सवाश्व करोड़ देश वासी होते हैं अगर उस भाव को लेकर के हम उड़ चले हम सब मिलकर के आगे बढ़ें तो हम इन समस्याओं के कि खिला सफलता पूर्वब आगे बढ़ सकते हैं हम इस बात का निंकार कैसे कर सकते हैं कि ब्रस्टाचार रुपी दीमक ने देश को कैसे तबाह करके रखा हुआ है हम राजनीती ब्रस्टाचार हो सामाजी ब्रवक्त्राचार हो यह वेकितट कर कर देश को लेजा सकते हैं गरीबी कूपोशान असिक्षा ये हमारे सामने चुनोतियां है इन चुनोतियों को हम सरकार की चुनोतियां न माने वो चुनोतियां देश की है देश के गरीब के सामने संकट बरे सवाल खड़े हैं और इसलिए देश के लिए जीने मरने वाले देश के लिए संकल्ब करने वा 1942 में भी अलग-अलग धारा के लोग थे, हिंसा में विश्वास करने वाले भी लोग थे, नेताजी सुभात बाबू की सोच अलग थी, लेकिन 42 में समने एक्षपर से कह दिया था, आज तो गांदी के नेतृत में, ट्वीट इंडिया यही हमारा मार्ग है, हमारे भी लानन पानन विचार जाला अलग रग रही होगी, लेकिन ये समय की मांग है, ये समय की मांग है, कि हम कुछ मिंदूओं से देश को मुक्त कराने के लिए संकल्प का आउसर लेकर के चले, चाहे गरीवी हो, भुखमरी हो, असिक्षा हो, अंतसरत्ता हो, महत्मा गांदी का, ग्राम स्वराज का सपना, कितना पीछे छूट गया, क्या कारण है कि गांग लोग छोड़ छोड़ करके शहरों की और बस रहे, गांग की उस सिंता को, गांदी के जो मन में गांग था, क्या हम हमारे भीतर उसको पुनर्जवीत कर सकते हैं, क्या, गांग पीडित, सोसित, बंचित, उसके जीवन के लिए, अगर हम कुछ कर सकते हैं, मिल करके करना है, यह सवाल मेरा और तेरा नहीं है, यह सवाल इस पार उस पार का नहीं है, यह हम सब का है, सवासो करूर देश वाचियों का है, सवासो करूर देश वाचियों के जनपतिनी दिका और यहीं तो जब समय होता है जब वो प्रेना हम लोगों को कुछ करलेने की शक्ति देती हैं और उसको लेकर करके हम आगे चल सकते हैं हम यह भी जानते हैं देश में जाने अन्जाने में अधिकार भाव प्रबल होता चला गया कर तब भाव लुझत होता गया राश्ट जीवन के अंदर, समाज जीवन के अंदर, अधिकार भाव का महत में उतना ही रहते हुए भी, अगर कर्तव्य भाव को थोड़ा सा भी हम कम आखने लगेंगे, तो समाज जीवन में कितनी बड़ी मुसीबत होती हैं, और दुर्भांगे से, दुर्भांगे से हम लोगों का way of life, हमारे चरित्र में कुछ चीजे गुज गई है, जिसमें हमें बुरा ही नहीं लगता हूँ, मैं गलत कर रहा हूँ, अगर मैं चोराएं पर red light को छोड़ करके, cross करके निकल जाता हूँ, तो मुझे लगता ही नहीं कि मैं कानू तोट रहा हूँ, मैं कहीं पर थूख देता हूँ, गंकी करता हूँ, हमें लगता ही नहीं कि मैं गलत कर रहा हूँ, हम अपने कर्यत्तब भाव से, एक प्रकार थे हमारे जहन में, हमारे way of life में, इस प्रकार की नियोमों को तोड़ना, कानूनों को तोड़ना, इस दोशी है नहीं है अस्पताल दोशी है नहीं है रिस्तेदार जाते हैं अस्पताल को आग लगा देते हैं डॉक्टर को मारते हैं पीटते हैं हर छोटी गोटी घटना कहीं एक्सिडेंट हो गया हम कार को जहा देते हैं ड्राइवर को मार देते हैं यह जो चना है यह हम लॉफ क लौ एबाइनिंग जो सिटीजन के नाते हमारा करतब होना चाहिए हम मानने लगे हैं कि हमारे से छुट गया हमारे वे आफ लाइफ में ऐसी चीजे गुज गई है जैसे हमें लगता ही नहीं है कि हम कानून तोड रहे हैं और इसलिए ये लीडर्सिप की जिम्मेवारी होती है समाज के अंदर हम सब की जिम्मेवारी होती है कि हम समाज के अंदर इन दोसों से मुक्ति दिला करके समाज के अंदर करतब्य भाव को जगाएं साउचाले स्वचता इविशे मजाक के नहीं है उन मां बहनों की परेशानी समझे तब पता चलता है कि जब साउचाले नहीं होता तो रात के अंधेरे का इंतिजार करते समय दिन कैसे बिताना पड़ता और इसलिए साउचाले बनाना एक काम है लेकिन समाज की मांसिकता बदर करके साउचाले का उप्योग करना कि जन सामान्य के शिक्षा के लिए आवश्चत होता है इस भाव को हमें जगाना होगा और यह भाव कानूनों से नहीं होता है कानून बना से से नहीं होता है कानून उसमें मदद कर सकता है लेकिन करतव भाव जगाने से जाता हो सकता है और इसलिए हम लोगों को करना होता है हमारे देश की माताएं बेहने देश के अंदर कम से कम देश पर जो बोज है देश को कम से कम जिनका बोज सहना पड़ता है वो अगर कोई वर्ग है तो इस देश की माताएं बहने हैं महिलाएं उनका समर्द हमें कितनी ताकत दे सकता है उनकी भागिधारी हमारे विकास के अंदर हमें कितना बलते सकती है पूरे आजाजी के अंदोनन में देखिए महत्मा गांदी के साथ आंदोनन के जहां जहां हुआ अनograph एसी माताय बहने उस अंदोनन का नित्वत्त करती थी और देश को आजाजी दिलाने में भी हमारी माताओं बेहनों का उस यूग में भी उतना ही योगदान था आज भी राष्ट के जीवन में उनका उतना ही योगदान है उसको आगे बढ़ाने के दिस्या में हम लोगों ने करता भी होते आगे बढ़ना चाहिए यह बात सही है कि 1857 से 1942 हमने देखा कि आजादी का अंदोलन अलग-अलग पड़ाव से गुजरा उतार चड़ाव आए अलग-अलग मोड आए नेतुर्त्व नए-नए आते गए कभी क्रांती का पक्ष उपर हो गया तो कभी एहिंसा का पक्ष उपर हो गया कभी दोनों धारों सब्सक्राव का माहल रहा कभी दोनों धारा एक दूसरे को पूरत भी हुई लेकिन हमने देखा है कि करता है लेकिन यह सारा 1857 से 1942 का कालखनम देखें एक प्रकार से इंक्रिमेंटल था दीरे दीरे बढ़ रहा था दीरे दीरे फैल रहा था दीरे दीरे लोग जुड रहे लेकिन 1942-1947 वो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं था एक डिस्रप्शन का एन्वार्मेंट था और उसने सारे समी करोणों को खतम करके आज हादी देने के लिए अंग्रेजों को मजबूर कर दिया था जाने के लिए मजबूर कर दिया था अटारोस सब्सक्राइब नाइंटीन फोर्टीटू धीरे धीरे कुछ होता रहता था चलता रहता था लेकिन फोर्टी टू से फोर्टी सेवन वो स्थिति नहीं हम भी देखे समाज जीवन में हम पिछले 100-200 साल का इतियास देखें तो विकास की यात्रा एक इंक्रिमेंटल अगे बढ़ रही थी कि दिर दिरे दिरे दुनिया आपको बरतन रही थी लेकिन पिछले 30-40 साल में er दुनिया में अर्चानक बदलाव आया जीवन में अचानक बदलाव आया और टेक्न लोजी ने बहुत बढ़ा रोल प्ले किया है कोई कलपना नहीं कर सकता है जो यह 30-40 साल में दुनिया में जो बढ़लाव आया है व्यक्ति के जीवन में मानों जीवन में सोच में जो बढ़लाव आया है 30-40 साल पहले हमें नजर भी नहीं आता था एक disruption वाला एक positive change हम अनुभव करते हैं जिस प्रकार से इंक्रिमेंटल से भाव निकल करके एक समसे एक high jump की तरब चले गए मैं समझता हूँ 2017 2022 ट्वीट इंडिया के 75 साल और आजहादी के 75 साल के बीच का 5 साल 42-47 का जो मिजाज था वही मिजाज अगर दुबारा हम देश में पादा करे 2072-2022 आजहादी के 75 साल मनाएंगे तद तम हम देश के हमारे आजहादी के वीरों के जो का मनाए थी उन सपनों को पूरा करने के लिए हम अपने आपको खपाएंगे हम अपने संकल्पों को लेकर आगे चलेंगे मुझे विश्वास है न सिर्म हमारे देश की भला भला होगा लेकिन जैसे 42-47 की सभलता के कारण दुनिया के अनेक देशों को लाब मिला आजहादी की ललक अगर हम विश्व के सामने भारत को उचाई पर लेकर जाते हैं तो विश्व का एक बहुत बड़ा समुदाय है जो किसी नेत्रुत्व की तलास में मदद की तलास में है कोईसी के प्रयोगों से सीखना चाहता है भारत उस पूर्ती के लिए सामर्दबान है अगर उसको करने के लिए हम कोशिश करें मैं समता हूं देश की बहुत बड़ी सेवा होती है और इसलिए एक सामुई की च्छाशक्ती जगाना देश को संकल पर बत्त करना देश के लोगों को साथ जोड़ करके चलना और इन पांच बरस के महत्व को हम अगर आगे भणाएंगे तो मुझे पिश्वास है कि हम कुछ मुद्दों पर सहमती बना करके हैं बहुत बड़ा काम कर सकते हैं हमने अभी अभी देखा जीएस्टी और यह मैं बार-बार कहता हूं यह मेरा सिरफ राजनीतिक स्टेक्मेंट नहीं है यह मेरा कन्वीक्शन है जीएस्टी की सभलता यह किसी सरका लोगों की इच्छा शक्ति का परनाम है चाहिए यहां बैठे हो चाहां महां बैठे हो यह सब को जाता है राज्यों को जाता है देश के सामान्य वैपारी को जाता है और उसी के कराने संभव हुआ है जो देश के राजनीतिक नेतुरत अपनी प्रतिवत्यता के घारन इतना बड़ा काम कर लेती है और दुनिया के लिए जूबा है जी एस्टी विश्व के लिए बहुत बड़ा जूबा है उसके स्केल को देख करके हुए अगर यह देश कर सकता है तो और भी सारे निरने यह देश मिल जाट करके कर सकता है और सवासों करोड देश वास्यों के प्र आत्मा गांदी ने नारा जिया था करो या मरो उस समय का सूत्र था करेंगे या मरेंगे आज 2017 में 2022 को भारत कैसा हो इस संकल्प लेकर करकर चलना है तो हम लोगों को भी हम सम मिलकर के देश से ब्रश्टाचार दूर करेंगे और करके रहेंगे हम सभी मिलकर गरीबों को उनका अधिकार दिलाएंगे और दिलाकर रहेंगे हम सभी मिलकर नव जवानों को स्वरोजगार के और अवसर देंगे और देखन रहेंगे हम सभी मिलकर देश से कुपुशन की समस्या को खत्म करेंगे और करके रहेंगे हम सभी मिलकर महिलाओं को आगे बढ़ने से रोकने वाली बेडियों को खत्म करेंगे और करके रहेंगे हम सभी मिलकर देश से आज सिक्षा खत्म करेंगे और करके रहेंगे और कोई बहुत विश्व हो सकते हैं लेकर अगर उस समय का मंत्र था करेंगे या मरेंगे तो आजाद हिंदुस्तान में 25 साल वाल आजादी का परव मनाने की और आगे बढ़ रहें तब करेंगे और करके रहेंगे इस संकल्प को सरकार का नहीं यह संकल्प सभाइसो करोर देशवाशी सभाइसों के जनप्रति दी सब कर मिलकर के जब संकल्प बनेगा तो मुझे विश्वास है संकल्प से सिद्धी के यह फांच साल 2017-2022 आजहाजी के पचातर साल आजहाजी के दिवानों को सपना पुरा करने का सामर्थ वान समय इसको हम प्रेणा का कारण बनाए आज अगस्ट कांती दिवस पर उन महापुरुषों का समरण करते हुए उनके त्यात तफस्या बनिदान का समरण करते हुए उस पुन्य सम कारण से आशिरवाद मांगते हुए हम सम मिल करके कुछ बांतों पर सहमति बना करके देश का नितृत्व देश को समस्याओं से मुक्त करें सपने सामर्थ शक्ति और लक्ष की पूर्ति के लिए आगे बड़े इसी एक अपएक शाक्षिदार मैं फिर एक बार अध्यक्ष करता हूं और आज़ादी के दिवानों को नमन करता हूं